जब आप कोई ऐसा वीडियो देख रहा हो जो आपको बहुत अच्छा लगता हो इसके बीच में ब्रेक अभी डाउम्लोड करें ताक एप अनुछे 370 के सभी खन लागू नहीं होंगे जब मुकश्मीर से अनुछे 370 हटाए हुए दो महीने से ज़ादा हो चुके लेकिन पाकिस्तान लगातार इस मसले को दुनिया के सामने उठा रहा है और हिंदुस्तान बार बार पाकिस्तान को मात दे रहा है इसी बीच अमेरिका ने अनुछे 370 पर ऐसा बयान दिया है कि पाकिस्तान के हुकमरानों के पैरों तले जमीर खिसा गई अमेरिका ने एक बार फिर अनुचे 370 पर भारत का समर्थन किया है ट्रंप रशासन की ओर से कहा गया है कि भारत ने जम्मु कश्मीर पर जो फैसला किया है वो उसका समर्थन करता है अमेरिका की विदेश मंतराले के दक्षीन एश्याई डिपार्टमेंट की एसिस्टन सेक्रेटरी एलिस वेल्स ने कहा कि भारत ने पिसके पीछे तर्क दिया है कि इस से जम्मु कश्मीर में विकास की रफ़तार बढ़ेगी और इसके साथ ही कई कानूनों को लागू किया जा सकेगा एलिस वेल्स ने कहा कि हम भारत के तर्कों का सम्मान करती है और फैसले का समर्थन करती है अमेरिका इन हालातों पर नजर बनाए हुए है हलाकि अमारी ये भी उमीद है कि अभी जो पावंदिया लगी हुई है वो जल ही खत्म होगी आपको बता दे कि 5 अगस्त को मुदी सरकार ने जम्मु कश्मीर से अनुछे 370 को हटा कर जम्मु कश्मीर और लद्दा को अलग अलग केंद्र शासित परदेश बनाया गया और इसके बाद से पूरी दुनिया में ही इस मसली की चर्चा हुई लेकिन मुदी सरकार के और से जब से ये फैसला लिया गया है तब से पाकिस्तान को काफी दिक्कत हुई है बेशर्म पाकिस्तान और उसके वजीर आजम इमरान खान बार बार अपनी हरकतों से खुद को पूरी दुनिया के सामने बदनाम कर दिया है पाकिस्तान लगतार इस मसले को दुनिया के सामने उठा रहा है लेकिन जादतर देशों ने इस मसले पर भारत के पैसले के समर्थन किया है और इसे भारत का अंतरिक मामला बताया है पाकिस्तान और पाकिस्तान में रहने वाले आतंग के आगाउं की और से कश्मीर के मसले पर अपने देश में कई तरह के प्रोडेक्शन भी किये गए लेकिन पूरी दुनिया को पता है कि जम्मु कश्मीर भारत का अधिन अंग है फिलाल अमेरिका ने पाकिस्तान को ये समझाने की कोशिश की है या पाकिस्तान को जम्मु कश्मीर की जिद छोड़ देनी चाहिए और अपने देश की समस्याओं पर ख्यान देना चाहिए तोकि अमेरिका को अच्छे से पता है कि ये न्यू इंडिया है और न्यू इंडिया जैसे कुछ तैसे की भाशा में जवाब देना जानता है प्रुर रिपोर्ट भारत